प्रस्न संख्या छे दिये गए संख्या रेखा पर बिंदु K, L, M, N, A, B, C और D को इस प्रकार अंकित है के CD ब्राबर CB ब्राबर BA तथा KL ब्राबर LM ब्राबर MN है संख्या रेखा पर B, L एवं M जिस परिमे संख्या को दर्शाती हैं उसे लिखिए यहां हमें एक संख्या रेखा दी गई है जिसमें यह बिंदु है A, B, C, D, R, K, L, M, N इसे हमें निरूपित करना है कौन से परिमे संख्या को यह दर्शाती है यह हमें बताना है तो आईए देखते हैं इसे हमारी जो पहली बिंदु है सुन से इधर यह A है और यह है माइनस एक फिर यहां हम देख रहे हैं C है माइनस दो और यहां दिया हुआ है A, B, B, A, B, C, B यानि यहां से यहां की दूरी और यहां से यहां की दूरी बराबर है अर्थात यह वाली जो B बिंदु है A और C के बीच में है अर्थात आधी है तो यह minus 1 और minus 2 के बीच आधी है ठीक है तो यह बिंदू क्या होगी पहले तो minus 1 यहां तक हो गई उसके बाद यह आधी यानि B बिंदू जो है वो है minus 1 और फिर इसमें हम जोड़ दे रहे हैं minus 1 बटा 2 minus 1 है और फिर यह आधी है ठीक है तो यह कौन सी बिंदू हो गई देखते हैं minus 1 यह plus minus minus 1 बटा 2 तो यह लासा 2 हो गया यह minus 2 minus 1 तो यह minus 3 बटा 2 आगया देखिए B बिंदू हमारा हो गया minus 3 बटा 2 ठीक इसी तरह से हम D बिंदू को देखते हैं तो यह minus 2 और minus 3 के बीच में है यानि यह आधी है यहां से अगर 2 के बाद हम देखें हैं तो यह आधी है यह और पहले से यह minus 2 है तो यह बिंदू हमारी होगी minus 2 और जोड और यह आधी है तो यह हो गई minus 2 plus minus minus 1 बटा 2 तो इसका लासा 2 हो गया minus 4 minus 1 minus 5 बटा 2 तो यह वाली बिंदू भी हमारी आगई minus 5 बटे 2 अब इस तरह हम देखते हैं 0 की दाहिनी ओर यहां है के और यह N यह 2 है और यह 3 है और तो हम क्या देख रहे हैं कि 2 से 3 के बीच की जो दूरी है इसे 3 बराबर भागों में बाट दिया गया है तो यहां से यहां की दूरी कितनी होगी एक बटा 3 यहां से यहां की दूरी क्या होगी यह भी एक बटा 3 होगी तो यह वाली हमारी बिंदू क्या हो जाएगी L, तो L हो जाएगी 2 जोड एक बटा तीन, यहां से यहां एक बटा तीन है, और यहां से अगर इसको हम M को देखें, तो यह दो बटा तीन है, तो यह कौन से बिंदू हो गई? तीन, तीन दूनी छे और एक, यानि साथ बटे तीन, L, और M हो गई, दो जोड दो बटा तीन, और यह एक बटा तीन है, तो यह दो बटा तीन, तो यह हो गई तीन, तीन दूनी छे और दो, यानि आट बटे तीन, तो फाइनली हम देख लिए कि B हमारा कौन सा बिंदू है? B है, माइनस तीन बटा दो, D है, माइनस पाँच बटा दो, यहाँ L है, साथ बटा तीन, और M है, आट बटा तीन. प्रस्ण संख्या साथ, निम्नलिखित परिमेई संख्याओं को उनके मानक रूप में लिखिए. आएए, मैं इसे हल करता हूँ, साथ मां का ये पहला प्रश्ण ले रहा हूँ, 14 बटे 12, हमें क्या करना है, इसे मानक रूप में लिखना है, इसके लिए हम क्या करते हैं, अंस और हर, इसका हम मौसर निकालते हैं, आएए, ये बारा से, जो प्रिक्रिया है मौसर निकालने की, बारा से एक बार दे रहे हैं, बारा एका, बारा, ये आगया हमारा दो, अब इस दो से हम बारा में भाग दे रहे हैं, तो दो छक बारा, तो हमारा मौसर बारा और चौदर का मौसर आगया, दो, तो हम, चौदर बाटे बारा बराबर, चौदर भाग दो, और बारा भाग दो, तो ये हमारा आगया, साथ बटा छे, तो चौदर बाटे बारा का मानक रूप हो गया, साथ बटे छे, इसे शब्दों में भी लिख देता हूँ, चौदर बटे बारा का मानक रूप बराबर, साथ बटे छे, ठेक इसी तरह से आप प्रस्न संख्या दो, तीन, और चार को भी हल करेंगे, प्रस्न संख्या आठ, बड़ी छोटी और बराबर मेसी सही संकीत विख इस्थान में भरिए, आईए से हल करते हैं, प्रस्न संख्या आठ का पहला, यहाँ पहला है, चार बटे छे, फिर बॉक्स है, इसमें भरना है हमें संकेत, साथ बटे नो, तो हमें जानना है कि यह परिवेश जो दोनों संख्याएं हैं, इसमें कौन बड़ी है, कौन छोटी है, या दोनों बराबर में, तो इसके लिए हमें इनके जो हर हैं, उन्हें समान करना होगा पहले, तो हर समान करने के लिए हमें इन दोनों हरों का 6 और 9 का हमें लवस्व निकालना होगा, आईए लवस्व निकालते हैं, 6 और 9 का 6, 9, तो इसमें 3 से भाव जाएगा, 3 दूनी 6, 3 तियाई 9, तो लवस्व हो जाएगा, 3 गुना 2 गुना 3, अर्था 3 दूनी 6 तियाई 8, अब हम यह क्या करते हैं, 4 बटा 6 बराबर, 4 बटा 6 गुना, अब 6 से किस संख्या को गुना करें, 6 का किस संख्या से गुना करें, कि 18 हो जाए, तो यह 3 है, तो यह हो जाएगा, 12 बटे 18, अब यह 7 बटे 9 को भी ऐसा ही करेंगे, 7 बटे 9, और हम देख रहे हैं, 9 का 2 से गुना करेंगे, तो 18 हो जाएगा, तो इसे 7 बटे 9 को 2 बटे 2 से हम गुना करते हैं, तो यह हो जा रहा है, 14 बटे 18, तो यहाँ देख रहे हैं कि दोनों का हर समान है, जब हर समान है, तो हम अंस को देखेंगे कि कौन बड़ी है, कौन छोटी है, तो यहाँ देख रहे हैं, यह 12 है, यह 14 है, अर्थात यह 14 बटे 18, 12 बटे 18 से बड़ी है, इसका अर्थ है कि 7 बटे 9 बड़ी है, 4 चिन लगाते हैं, इसे हम पढ़ सकते हैं, 4 बटे 6 जोटी है, 7 बटे 9 बढ़ी है, अब प्रस्न संख्या 2 देखते हैं, यहाँ है माइनस 3 बटे 4 और बॉक्स है, माइनस 4 बटे 7, ठीक इसी तरह से पहले प्रस्न की तरह यहाँ भी हम हर को समान करेंगे, तो माइनस 3 बटे 4 बराबर माइनस 3 बटे 4 और इन दोनों का लसर हम 4 और 7 का निकालेंगे तो 28 आएगा, आप खुद से करके देख लेंगे, तो हम 4 को 7 से गुना करेंगे तो यह 28 होगी, तो यह हम गुना करेंगे 7 बटे 7 से, तो यह हो गया माइनस 21 बटे 28, इसी तरह से माइ माइनस 4 बटे 7 को हम गुना करेंगे 4 बटे 4 से तो यह हो गया माइनस 16 बटे 28 दोलों के हर समान हो गए तो हम देख रहे हैं माइनस 21 छोटी है और माइनस 16 बड़ी है तो इसका अर्थ है कि माइनस 4 बटे 7 बड़ी है और माइनस 3 बटे 4 छोटी है तो इसमें भी इसी तरह का च होगा यह माइनस तीन बटे चार छोटी है माइनस चार बटे साथ बड़ी है अब एक और तीसरा नमर देखते हैं प्रस्ण संख्या तीन प्रस्ण संख्या तीन यहां है एक बटा दो और यह बॉक्स चालिस बटा असी तो यहां एक चीज हम देख रहे हैं कि अगर चालिस बटे असी को अगर हम मानक रूप में लाएंगे चालिस बटे असी को अगर हम मानक रूप में लाएंगे तो यह हो जाएगा एक बटा दो चालिस से कैंसिल होगा चालिस से एक बार जाएगा यह दो बार तो इसका मतलब यह एक बटा दो और यह भी एक बटा अब हम लोग और एक प्रस्न देखते हैं पाच्वा नमबर आएए यहीं पर लिखते हैं पाच्वा नमबर प्रस्न संख्या पाच्वा यह है शुन्य और यह है माइनस दो बटे साथ तो यह सुन्य है और यह है रिनात्मक तो हम लोग जानते हैं कि रिनात्मक संख्याएं सुन्य से छोटी होती है और सुन्य बड़ी होती है तो यहां हमारा चिन इस तरह का होगा और यह 5 बटे 11 और माइनस 5 बटे 11 यहां भी देख लेते हैं तो यहां क्या है कि यह धनात्मक है और यह रिनात्मक है तो धनात्मक संख्याएं हमेशा रिनात्मक से बड़ी होती है तो यह हमारा यह हो गया यहां तो यह हो गया यह हमने देखा था यह माइनस 3 बटे माइनस 7 और 3 बटे 7 तो यह दोनों बराबर ही है क्योंकि यह माइनस दोनों उपर नीचे है यह कैंसिल हो गई तो यह हो गया बराबर यह भी बराबर दो वाले में हमने क्या देखा था कौ इसमें किसको देखा था हमने 4 बटे 6 और 7 बटे 9 में यह था यह बढ़ा था चुकि 18 हुआ था तो 6 यह 18 यह 12 और हां यह बढ़ा था तो यह प्रस्न हमारा पूरा हल को किया है प्रस्न संख्या 9 निम्नलिखित परिमे संख्या को आरोही क्रम में लिखिए आरोही क्रम अर्थात बढ़ते क्रम या ऐसे एसेंडिंग ओडर भी कर सकते हैं तो आईए एक प्रस्न को मैं हल करता हूँ प्रस्न नंबर 1 तो ये है एक बटा तीन, एक बटा दो, एक बटा पांच, माइनस दो बटे तीन, तीन बटे चार तो इनमें कौन छोटी है, कौन बड़ी है ये जानने के लिए सबसे पहले हमें इनके जो हर हैं इन्हें समान करना होगा और हर को समान करनी के लिए हमें इनके जो हर हैं इसका लौसर निकालना होगा आईए लौसर निकालते हैं तीन, दो, पांच, तीन, चार तो सबसे पहले हम भाग देंगे दो से तो इस तीन में नहीं गया यह ही उतर गया दो एका दो, यह फिर पांच उतर गया यह फिर तीन उतर गया दो दुनी, चार इस बार हम देते हैं तीन से भाग तीन एक हो गया यह पांच रह गया तीन एका तीन और यह दो अब और कोई ऐसी दो संख्या नहीं है जिसमें भाग लग सके तो हमारा लॉसा हो गया यानि एलसियम दो गुणा तीन गुणा पांच गुणा दो अर्थात यह हो गया दो ती आई छे छे पचे तीस दुनी साठ तो आईए सभी का हम हर समान करते हैं एक बटा तीन तो एक बटा तीन है तो तीन से हम किस संख्या को गुणा करें कि साठ हो जाए तो निस्चित रुप से बीस तो यहां भी बीस से करना होगा तो यह हो गया बीस बटा साठ अब एक बटा दो तो एक बटा दो को हम किस संख्या से गुणा करें 2 से को हम गुना करेंगे 30 से तो हमें ये 30 बटे 30 से गुना करना होगा तो ये आ जाएगा 30 बटे 60 अब हमारी तीसरी संख्या है 1 बटे 5 1 बटे 5 तो 5 से किस संख्या को गुना करें कि 60 हो जाएगा 12 से 12,25 तो ये 1 बटे 5 को गुना करेंगे 12 बटे 12 से तो ये हो जाएगा 12 बटे 60, अब बच गया एक और संख्या, दो संख्या और है, माइनस 2 बटे 3, तो माइनस 2 बटे 3, तो 3 से किस संख्या का गुना करें कि 60 हो जाए, 20 से, तो ये 20 बटा 20, तो ये हो गया माइनस 40 बटा 60, अब एक ये संख्या बच गयी है, 3 बटे 4, तो 3 बटे 4 गुने, तो 4 से किस संख्या को गुना करेंगे, 15, 4 से 15 करेंगे तो 60 हो जाएगा, तो ये 15 बटे 15, तो 15 तिये 45 बटे 60, तो हम देख रहे हैं कि इन सभी परिमे संख्याओं का, इन सभी परिमे संख्याओं का हर समान हो गया 60, तो आप देखेंगे कि कौन इसमे से सबसे छोटी है, तो ये रिनात्मक है, निस्चित रुप से ये सबसे छोटी होगी रिनात्मक, बाकी सब धनात्मक है, तो यहाँ पर माइनस 40 बटे 60 सबसे छोटी है, इससे बड़ी अब कौन सी है, ये वाली 12 बटे 60, अब इससे बड़ी है ये 20 बटे 60, और इससे बड़ी कौन सी है, ये 30 बटे 60, और इससे बड़ी कौन सी है, ये 45 बटे 60, ये लासा को हम यहां से मिटा दे रहे है, अब हम देख रहे हैं कि ये माइनस 40 बटे 60 कौन सी संख्या थी, माइनस 2 बटे 3, तो माइनस 2 बटे 3, इससे बड़ी ये 12 बटे 60, ये कौन सी है, एक बटे 5, अब इससे बड़ी थी 20 बटे 60, यानि ये वाली, एक बटे 3, एक बटे 3, और इससे बाद थी 30 बटे 60, ये एक बटा 2, और इससे बड़ी थी ये 3 बटे 4, तो ये हमारा आरोही क्रम में सज़ गया, सबसे छोटी है माइनस 2 बटे 3, उसके बाद एक बटे 5, उससे बड़ी एक बटे 3, उससे बड़ी एक बटे 2, और सबसे बड़ी 3 बटे 4, इससे सब्दों में भी लिख सकते हैं, आरोही क्रम, तो ये हो गया, माइनस 2 बटे 3, एक बटे 5, एक बटा 3, एक बटा 2, और 3 बटे 4, ठीक इसी तरह से आप प्रस्न संख्या 2 को भी हल करेंगे,